हेलो दोस्तों मैं हूँ आपका dfccil का twitter official twitter handle के पेज पे और यहाँ पे काफी ज़्यादा एक important point है आप सभी के लिए जो ही student जो है सो dfccil का preparation कर रहे हो educational qualification में जो आपका degree है उसको लेकर के काफी student ने question पूछा है कि sir forum philip करने का date पहले 23 मई था लेकिन अब तो date बरहा करके 23 जुलाई कर दिया गया है तो फिर degree जो है वो 23 मई तक का ही क्यों मांग रहा है 23 मे तक का ही क्यों मांग रहा है जो क्यों ये extend नहीं हो सकता है at least 23rd July last date है न फौरम philip करने का तो 23rd July तक का eligible करवाने का गोसिस कीजिए ताकि जिस student का result आपका 30 मे को आया है आप सभी को पता होगा ITI का result जो है 30 मई के आसपास आया है तो उन लोगों को भी मन है कि वो ये फौरम philip कर सके तो अगर आपका date 23 मई से बढ़ा के 23 जुलाई कर देगा तो वो लोग eligible हो जाएंगे और वो लोग फौरम अपलाई कर सकते हैं और इस वज़े से जह है सो काफी student कमेंट कर रहा है तो जो भी हम लोग जैसे teachers हैं वो लो का क्या काम है कि वो लोग twitter पे आके tweet करते हैं official page पे जाके ताकि कुछ response मिल सके आप सभी लोग भी एक point जान जाओ कि अभी digital media का जमाना चल रहा है और social media जो है सो काफी ज्यादा vital role play कर रहा है ये सब चीज में तो आप जितने भी student हो जो right now ये lecture देख रहे होगे तो simple सी बात सभी के पास smartphone वगरा होगा सभी लोग telegram, whatsapp, instagram, facebook, twitter ये सब use करते होगे तो जितने भी student हो सभी लोग instagram पे भी account बना लो twitter पे भी account बना लो telegram भी install कर लो और हर जगा पे जो है सो आ जाओ dfccil का official telegram group मैंने बना दिया है link आपको description मिलेगा जितने भी student ये lecture देख रहे हो dfccil का official telegram group को join कर लेना वहाँ पे जितने भी लोग हैं सिर्फ dfccil के लिए preparation कर रहे हैं तो आपको जो है सो हर एक update time to time मिलता रहेगा और instagram पे और twitter पे आके आप लोग मुझे follow कर लेना और जो भी demand होगा कल हो करके कोई hashtag चलाना होगा तो चलाओंगा follow किये रहोगे तभी पता चलेगा और उसके बाद आप लोग tweet, retweet, retweet, retweet करते रहोगे तो वो hashtag trending में आ सकता है जिस वज़े से जो सो कुछ positive result आने का उमीद ह होता है तो यहां पे आप लोग यह जान जाओ कि यह है आपका twitter handle का official page dfccil का यह आप blue tick देख सकते हो इससे भी आप समझ सकते हो और इतना ही नहीं यहां पे आप follower देख सकते हो 17,300 follower है तो इससे भी आप समझ सकते हो तो यहां पे एक channel वाले ने काफी student के demand पे इस तरह का question arise किया था कि sir क्या date extend नहीं हो सकता है क्या respected sir dfccil का advertisement number आपका 04-2021 है उसका junior executive का post है उसके लिए आपका जो awaited result का आपने last date रखा है 23rd में उसको बढ़ाय करके 23rd July कर दीजिए जिससे कि हम poor student को भी मौका मिले क्योंकि 30 में को जो सो रियर्ड आपका आ चुका है तो इस पे जो है so dfccil ने direct क्या reply दिया है आप लो जाँजा कि your request to relax in eligibility condition has been seen मतलब हम लोगों ने आपका यह देखा है जो message आपने किया है कि date को बढ़ाना चाहिए extend करना चाहिए लेकिन and it is advised that your request can't be accessed to मतलब यह बताया जा रहा है कि आपका request को जो है so consider नहीं किया जाएगा और the position may be appreciated और जैसा जिस post के लिए जो भी जैसा था वैसा ही रहेगा तो समझी गया होगे सारा चीज कहने का मतलब कि आपका जो है so officially date नहीं बढ़ाएगा वो लोग वो लोग फोरम फिलब करने का date तो बढ़ा दिया लेकिन वो लोग जो हैसा यह eligibility criteria बढ़ा date को नहीं बढ़ाया क्या region है नहीं region है वो तो अब DFC CIL जाने फिलहाल का date आपका य यही है और मैं बार-बार बोल रहा हूँ जितने भी लोग Twitter यूज करते हो अच्छी बात है नहीं करते हो account बना लो और वहाँ प्याके मैं अपना profile का link दे देता हूँ मैंने भी नया ही बनाया हुआ है ठीक है तो आपका जबसर at the rate अभिजीत कुमार 53 करके user ID है search कर लेना न है comment करना इसी तरह से जो है सो हम लोग आपको जो है सो information को पता करके share कर दिया करेंगे ताकि आपको कोई problem ना फिस करना परे और लास्ट तक जो student ID lecture देख लिए उनके लिए एक offer दे रहा हूँ आप DFC CIL का preparation अगर करना चाह रहे हो seriously 100% selection guarantee के साथ तो दो तरह का course मैंने available करवा आया हुआ है आपका executive engineer executive post का जो operations NBD का है एक है आपका complete course और एक है आपका test series तो दोनों में से जो course आपको अच्छा लगता है वो course आके app को download कर लेना app का link भी description में है और इस course को आके आपको purchase कर लेना purchase करने का मतलब ही हुआ serious student उसके special attention रहता है ताकि आपका selection आसानी से हो सक और जितना कुछ आपको चाहिए वहाँ पे सब कुछ मिलेगा multiple attempt से लेके both language से लेके fast server से लेके pdf से लेके test series pdf से लेके solution detailed explanation video lectures सब कुछ जो आप सो सकते हो और सब कुछ एक platform पे एक जगा पे एक साथ आपको मिलेगा तो आपको जो है सो पढ़ने का एक motor मिलेगा और section wise इधर घर भटकोगे तो फिर problem आपको ही होगा चलो उमीन करता हूँ सब कुछ समझ में आ गया हूँ कमेंट करना 10% का instant discount आपको दे दूँगा कि सर मैं यहां से lecture देख करके आया हूँ चलो मिलते हैं नेक्ष लेक्षर में बाई आंक्यू